अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Mohammad Shaheer Ahmed और आज की इस वीडियो में हम LiquidState के जिस टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारे पास vapour pressure. तो vapour pressure क्या है, vapour pressure किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, वो इंशाल्लाह हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो स्टार्ट करते हैं। Vapour pressure, vapour pressure की अगर हम बात करें तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक सिनेरियो एज्यूम करना पड़ेगा। अब सिनेरियो हमने क्या एज्यूम किया है कि हमारे पास एक कंटेनर है, उस कंटेनर के ऊपर या इस कंटेनर के अंदर हमने पर्टिकुलर liquid फिल कर लिया और उस कंटेनर को हमने क्या कर लिया, सील कर दिया कि कोई भी वाटर वेपर्स या कोई भी वेपर्स वहाँ से एस्केप नहीं हो सकते। अब अगर हम इसको हीट प्रोवाइड करें, यहाँ से हीट प्रोवाइड करने के नतीजे में क्या होगा, वो मॉलिक्यूल्स जो सरफेस पर हैं, वो मॉलिक्यूल्स जो सरफेस पर हैं जो एवापोरेशन कर सकते हैं, उन मॉलिक्यूल्स को इतनी इनफ एनर्जी मिलेगी कि वो अपने इंटर मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन को जो नेबर्स से हैं वो क्या करेंगे, ओवरकम करेंगे और ओवरकम करने के नतीजे में वो क्या कर जाएंगे, एस्केप कर जाएंगे। इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, अगर एक मॉलिक्यूल LiquidState से गैशियस स्टेट के अंदर मुंतकिल हो रहा है, इसे हम कहते हैं एवापोरेशन। अब क्योंकि मॉलिक्यूल्स की एस्केप करने की जगह नहीं है तो मॉलिक्यूल्स कोलाइड करने के बाद अपने ओरिजिनल यानी अपने LiquidState में दोबारा आने की कोशिश करेंगे और वो प्रोसेस जिसमें गैस liquid में दोबारा कन्वर्ट हो उसे कहते हैं condensation. आपने देखा होगा ना हमारे डेली लाइफ में कि हम कोई चीज़ बना रहे हों और कैप लगा के हम बना रहे हैं तो हम कैप हटाते हैं तो वहाँ पे कंडेंस मॉलिक्यूल हमें नज़र आते हैं, वाटर के ड्रॉपलेट्स। सेम वही फिनोमेना हम यहाँ देख रहे हैं। अब मॉलिक्यूल्स, वो मॉलिक्यूल्स जो LiquidState से, ठीक है, LiquidState से गैशियस फेस में जा रहे हैं, ये कर रहे हैं एवापोरेशन। और वो मॉलिक्यूल जो गैशियस फेस से दोबारा LiquidState में आ रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, condensation कर रहे हैं। अच्छा, स्टार्टिंग में क्या होगा कि हमारे पास एवापोरेशन जो है एट, या आप कह लेते हैं इनिशियल स्टेज के ऊपर क्या होगा, इनिशियल स्टेज के ऊपर हमें यह नजर आएगा कि क्योंकि इनिशियल शुरुआती वक्तों में ऊपर कोई गैस के मॉलिक्यूल्स तो होंगे नहीं, तो condensation का जो रेट है वो तो बहुत कम होगा। बट इनिशियल स्टेज के अंदर जो रेट ऑफ evaporation है, रेट ऑफ evaporation वो ज़्यादा होगा किसके कंपैरिजन में? रेट ऑफ condensation के कंपैरिजन में। यानी क्योंकि मॉलिक्यूल्स हैं नहीं तो कंडेंसेशन तो होगा नहीं, तो पहले मॉलिक्यूल्स एवापोरेट होके जमा होंगे फिर condensation स्टार्ट होगा। तो स्टार्टिंग में तो evaporation का रेट ज़्यादा है और condensation का रेट कम है, मगर जैसे ही जैसे वक्त गुजरना स्टार्ट होगा तो अब गैस के ड्रॉपलेट्स यहाँ पर जमा होना शुरू हो गए हैं। क्योंकि गैस के ड्रॉपलेट्स यहाँ जमा होना शुरू हो गए तो इसका मतलब यह है कि अब condensation भी स्टार्ट हो गया है। फिर एक वक्त आएगा जिस वक्त को हम कहते हैं equilibrium stage. That point is known as equilibrium stage. अब ये equilibrium स्टेज क्या होता है? Equilibrium स्टेज वो पॉइंट होता है जहां पर रेट ऑफ evaporation और रेट ऑफ condensation बराबर हो जाते हैं। इसका क्या मतलब है रेट ऑफ evaporation और रेट ऑफ condensation का बराबर हो जाना? यानी जितनी तेजी से मॉलिक्यूल्स एवापोरेट हो रहे हैं उतनी ही तेजी से मॉलिक्यूल्स क्या हो रहे हो, कंडेंसेट हो रहे हो। मिसाल के तौर पर कि एक मिनट में अगर LiquidState से 50 मॉलिक्यूल्स एवापोरेट हो रहे हैं तो उसी एक मिनट में गैस के 50 मॉलिक्यूल्स क्या हो जाए, कंडेंसेट हो जाए, तो दोनों की रफ्तार बराबर हो जाएगी। तो वो equilibrium पॉइंट जहां पर दोनों का रेट बराबर हो जाए, इस पॉइंट पर इस कंटेनर का जो टोटल प्रेशर हमें नजर आएगा उस टोटल प्रेशर को हम क्या कहते हैं? इस टोटल प्रेशर को कहते हैं vapour pressure. ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं? Vapour pressure कहते हैं। तो याद रखिएगा कि जब रेट ऑफ evaporation और रेट ऑफ condensation एक दूसरे के इक्वल हो जाते हैं तो उस पॉइंट पर जो सिस्टम का, जो कंटेनर का टोटल प्रेशर रहता है उसे हम क्या कहते हैं? Vapour pressure कहते हैं। अब vapour pressure को अगर मैं थोड़ा सा और डिफाइन करूं डेप्थ पर जाकर या समझाने की कोशिश करूं तो ये, ये बन सकता है कि ये मॉलिक्यूल LiquidState से कन्वर्ट होकर कौन से स्टेट में आ चुके हैं? Vapour state में। अब जब ये vapour state दोबारा कंडेंस होने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे ही ये मॉलिक्यूल मिसाल के तौर पर ये एवापोरेट हुआ ना, तो एवापोरेट हो गए ये मॉलिक्यूल्स, जैसे ही ऊपर जाएगा तो उसके नीचे वाला मॉलिक्यूल्स की जगह पर रिगेन कर लेगा, क्योंकि हीट तो मिल रही है। ऊपर वाला एवापोरेट, बॉटम वाला मिड में, मिड वाला टॉप पे, मॉलिक्यूल्स की एनर्जी बढ़ रही तो मॉलिक्यूल्स ऊपर तो आएंगे।
तो ये वाला मॉलिक्यूल यहाँ पर आ गया। तो ये मॉलिक्यूल जब कंडेंसेट होने की कोशिश करेगा तो उसको नजर आएगा कि सरफेस पे तो कोई दूसरा मॉलिक्यूल है, तो वापस आकर वो इस मॉलिक्यूल्स को नीचे की तरफ धकेलने की कोशिश करेगा, यानी इस पॉइंट पर आकर क्या लगाएगा, फोर्स। और किस पर लगा रहा है, एरिया पर। फोर्स पर यूनिट एरिया क्या एग्जिस्ट करता है, प्रेशर। तो अगर आप इसको गौर से समझें तो वेपर्स अपनी पोजीशन को दोबारा रिगेन करने के लिए फोर्स लगा रहे हैं। Vapour फोर्स पर यूनिट एरिया क्या होता है, प्रेशर। ये वो प्रेशर है जो इन वेपर्स की वजह से जनरेट हो रहा है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, vapour pressure कहते हैं। तो vapour pressure ये कॉन्सेप्ट है। अब हम एक और एक पार्ट पढ़ते हैं, वो क्या है, factor affecting the vapour pressure. Factor affecting the vapour pressure. वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो vapour pressure को इफेक्ट कर सकते हैं, तो वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं उनको जरा हम देख लेते हैं। तो जो पहला फैक्टर है वो ये है कि vapour pressure जो है, vapour pressure, vapour pressure is directly proportional to the temperature. बहुत सिंपल और ऑब्वियस सी बात है कि जब आप किसी लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो एवापोरेशन रेट भी बढ़ जाएगा, और जब एवापोरेशन रेट बढ़ जाएगा तो condensation रेट भी बढ़ेगा। जब एवापोरेशन ज़्यादा होगी, condensation ज़्यादा होगी पहले के मुकाबले में, तो लाजमी सी बात है मॉलिक्यूल्स का जो vapour pressure है और उस कंटेनर का जो vapour pressure है या जो लिक्विड का vapour pressure है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम vapour pressure को और देखें तो vapour pressure is also directly proportional to the intermolecular attraction. अब vapour pressure intermolecular, sorry, in, uh, directly proportional मैंने लिख दिया, यहां पे हम करेंगे inversely proportional to the intermolecular attraction. अब जितना मजबूत इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन होगा ना, उतना कम vapour pressure होगा। मिसाल के तौर पे मुझे दो लिक्विड्स दे दिए गए, पहला लिक्विड मुझे दे दिया गया, मान लेते हैं अल्कोहल, दूसरा लिक्विड मुझे दे दिया गया वाटर, या अल्कोहल चलें इसको हम, ए, कर लेते हैं ईथर ले लेते हैं, ठीक है, और मुझे दे दिया गया वाटर। दोनों से पूछा गया भाई किसका vapour pressure ज़्यादा होगा, तो हमने तो ये पढ़ा है कि दोनों का टेम्परेचर एक जैसा है। मिसाल के तौर पर ईथर को भी मैंने 30 डिग्री पर रखा है, वाटर को भी मैंने 30 डिग्री पर रखा है।
तो हमें पता है कि vapour pressure intermolecular attraction के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी जिसका इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन ज्यादा है उसका vapour pressure ऑलरेडी कम होगा। तो अगर आप इसको फोकस करें तो ईथर एक नॉन पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है जिसके अंदर हमें मिलेगा weak van der Waals force, van der Waals forces, जबकि वाटर एक पोलर मॉलिक्यूल्स है जिसके अंदर मिलेगा मुझे हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और हमने ये पढ़ा रखा है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो होती है वो सेकेंडरी स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड। तो इसके वाटर के अंदर जो इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन है वो ज्यादा है, तो मॉलिक्यूल्स को एवोपरेट करने में वहां मुश्किलात का, अ, शिकार होगा वो मॉलिक्यूल्स। जब क्योंकि वाटर के अंदर मॉलिक्यूल्स एवापोरेट बड़ी मुश्किल से होंगे तो condensation भी बहुत मुश्किल से होगी। तो इसके मुकाबले में जो ईथर है जिसमें मॉलिक्यूल्स के दरमियान वीक वैंडरवाल फोर्सेस है, तो उनके मॉलिक्यूल्स को अगर अपने नेबर के अट्रैक्शन को ओवरकम करना है तो बहुत आसानी से कर लेंगे, थोड़ी सी एनर्जी से कर लेंगे, जल्दी evaporate हो जाएंगे। तो इसलिए उनका vapour pressure क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो vapour pressure is directly proportional to the temperature, vapour pressure is all inversely proportional to the intermolecular attraction. और एक और एक चीज ये है कि vapour pressure जो है, vapour pressure is alwaysly inverse proportional to the size of molecules. Molecules के साइज के भी एक ऐसे हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी अगर मॉलिक्यूल्स का साइज ज्यादा होगा, लार्जर मॉलिक्यूल होंगे, तो उनके इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन ज्यादा होगा किसके बनिस्बत, उन मॉलिक्यूल्स के बनिस्बत जो छोटे हैं। मिसाल के तौर पर हम ये कह लेते हैं कि मेरे पास एक मॉलिक्यूल है जिसे हम कह रहे हैं methane, normal natural gas, formula है सी एच फोर। एक और एक हम कंपाउंड ले लेते हैं, या हम चले मीथेन के बजाय कोई और दूसरा, आ, ये क्योंकि गैशियस स्टेट में तो हम liquid प्रोडक्ट समझ लेते हैं, मान लेते हैं हम ले लेते हैं एन हेक्सेन, हेक्सेन यानी पेट्रोलियम, पेट्रोलियम। उसके मुकाबले में हम ले लेते हैं ऑक्टेन, ये भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट है। अब मुझसे पूछा गया कि इन दोनों में से किसका vapour pressure ज्यादा होगा, तो आपको नजर आ रहा है ये भी एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, ऑक्टेन भी एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है।
क्योंकि ऑक्टेन का मॉलिक्यूलर मास ज्यादा है, मॉलिक्यूलर मास ज्यादा होने का मतलब साइज बड़ा है मॉलिक्यूल्स का, तो इसका vapour pressure कम होगा किसके बनिस्बत, हेक्सेन के बनिस्बत, क्योंकि हेक्सेन का साइज छोटा है। ये छह कार्बन वाले कंपाउंड को कहते हैं, ऑक्टेन आठ कार्बन वाले कंपाउंड को कहते हैं। तो इसका साइज ज्यादा हुआ, इसके बाद साइज ज्यादा, मॉलिक्यूलर मास ज्यादा, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन ज्यादा, वहां vapour pressure कम हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पास कुछ फैक्टर्स हैं जिनमें vapour pressure क्या कर रहा है, डिपेंड कर रहा है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।